Hello everyone, welcome to PCS Mind. Friends, आज हम कवर करेंगे आपकी International Current Affairs 2023 के लिए। तो हम आपकी E-Drishti की जो मैगजीन आती है Current Affairs की, इससे हम पूरे एक साल का Current Affairs आपका यहाँ पर कवर कर रहे हैं। तो National Current Affairs की क्लासेस आपकी ऑलरेडी हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। देखिए, National Current Affairs आपका कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर दो से तीन क्लासेज आई हैं, तो आप इन क्लासेस को भी ज़रूर देख लें अगर आपको अपना National Current Affairs को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपका International Current Affairs. तो International Current Affairs पर भी आपकी एक से दो क्लास होंगी। तो आज आपकी International Current Affairs पर पहली क्लास है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं आपका International Current Affairs, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो सबसे पहली आपकी न्यूज़ है यहाँ पर NSA meet with Central Asia. तो इंडिया के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, ठीक है, इनकी मीटिंग हुई थी अभी किसके साथ में, जो हमारी सेंट्रल एशियन कंट्री है। सेंट्रल एशिया में आपकी पाँच कंट्री आती हैं, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। तो इनकी इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और ये जो आपकी सेंट्रल एशिया की कंट्री है, इनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की अभी 6 दिसंबर 2022 को मीटिंग हुई थी। कहाँ मीटिंग हुई थी ये? तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी, ठीक है। कहाँ पर हुई थी? न्यू दिल्ली में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो एक चीज़ बता दूं, ये मीटिंग क्यों हुई थी, क्योंकि अभी हाल ही में, ठीक है, इंडिया और जो सेंट्रल एशियन कंट्री हैं, इनके जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है, इसको 30 वर्ष पूरे हो चुके हैं। तो अभी 30वीं एनिवर्सरी थी, ठीक है। इस मौके पर जो है हमारे एनएसए की जो है मीटिंग हुई है, ठीक है। इससे पहले आपको आपने देखा होगा कि सत्ताईस जनवरी 2022 को हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी जो है ये इंडिया की first India Central Asia summit भी को भी होस्ट किया था, ठीक है, वर्चुअली इसको होस्ट किया था प्राइम मिनिस्टर ने। तो इंडिया सेंट्रल एशिया समिट भी हुई थी अभी पहली 27 जनवरी 2022 को, ठीक है। तो इसमें डिस्कस किया गया है कि हमें जो है ग्रेटर यानी कि कनेक्टिविटी पर ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। ये हमारी हाई प्रायोरिटी में होगी कनेक्टिविटी बढ़ाना एक दूसरे के साथ में। आपको पता होगा कि इंडिया इन्वेस्ट कर रहा है ईरान के जो पोर्ट है चाबहार, ठीक है, ईरान के चाबहार पोर्ट पर इंडिया इन्वेस्ट कर रहा है और international north south transport corridor पर भी इंडिया इन्वेस्ट कर रहा है। तो बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है। तो ये मीटिंग कहाँ हुई थी? न्यू दिल्ली में। चलिए देखते हैं आपकी दूसरी न्यूज़। दूसरी न्यूज़ है आपकी सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क, ठीक है। तो अभी हुआ क्या है, अभी आरबीआई ने मालदीव मॉनेटरी अथॉरिटी के साथ में, यानी कि मालदीव के साथ में अभी आरबीआई ने ये करेंसी स्वैप एग्रीमेंट को साइन किया है, ठीक है। तो ये जो आपका सार्क करेंसी स्वैप फैसिलिटी है, ये कब से स्टार्ट हुई है? तो ये स्टार्ट हुई है आपकी 15 नवंबर 2012 से। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, करेंसी स्वैप एग्रीमेंट होता क्या है फ्रेंड्स? स्वैप का मतलब होता है बेसिकली एक्सचेंज करना, ठीक है, करेंसी की आपस में अदला बदली करना।
अगर सपोज कीजिए मालदीव है, मालदीव के पास में दूसरे देश से आयात करने के लिए अगर उसे डॉलर की ज़रूरत है और इसके पास डॉलर नहीं है तो ये इंडिया से उस चीज़ को ले सकता है, ठीक है, तो इंडिया से ले सकता है। यही है आपका करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। ये किसके बीच में है? तो ये सार्क कंट्री के बीच में है, ठीक है, सार्क कंट्री के बीच में है। सार्क में आपकी कितनी कंट्री है? तो सार्क में आपकी आठ कंट्री हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि सार्क में जो है टोटल कितनी कंट्री हैं, सार्क आठ कंट्री का संगठन है। तो वो आठ कंट्री कौन सी है मैं एक बार बता दूं आपको, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, ठीक है, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, एक मालदीव भी है अपना, और एक अफगानिस्तान। तो ये आठ कंट्री हैं सार्क के अंदर। तो अभी इंडिया ने, इंडिया में जो आरबीआई हमारा सबसे सेंट्रल बैंक है, उसने किसके साथ में करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क को साइन किया है? तो ये मालदीव के साथ में साइन किया है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि करेंसी स्वैप एग्रीमेंट क्या होता है। यहाँ पर देखिए, एक currency swap is an agreement between two cross border entities where one of them agree to provide a loan, ठीक है। तो लोन के रूप में दूसरी कंट्री को फॉरेन करेंसी को दिया जाता है यहाँ पर, ठीक है, ताकि वो अपना विदेशों से आयात कर पाए। तो देखिए करेंसी स्वैप एग्रीमेंट में जो है मैक्सिमम यहाँ पर 400 मिलियन का दिया जा सकता है और कम से कम 100 मिलियन का, ठीक है, ऐसा है ये। तो हमने एक चीज़ और आप यहाँ पर याद रखना, तो अभी तो हमने मालदीव के साथ में किया है, ठीक है, लेकिन इससे पहले हमने 2019-22 में, ठीक है, श्रीलंका के साथ भी करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया था। हमने श्रीलंका को भी 400 मिलियन का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया था श्रीलंका के साथ में, ठीक है। तो श्रीलंका और अभी मालदीव के साथ में किया है, बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है। देखिए तीसरी न्यूज है आपके सामने, stay safe online campaign and G twenty digital innovation alliance. एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, जो भी आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताती चलूँगी, ठीक है, और जो थोड़ा कम होगा, ठीक है, क्योंकि पता तो नहीं है खैर कहाँ से आएगा, लेकिन थोड़ा सा पता होता है कि क्या चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आने के चांस हैं, इसीलिए मैं आपको बताती चलूँगी। देखिए सबसे पहले हमने ये न्यूज़ देखी थी एनएसए की, इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए, ठीक है। दूसरी न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये करेंसी स्वैप एग्रीमेंट जो है कब स्टार्ट हुआ, कौन कौन सी कंट्री के साथ हम कर रहे हैं, ठीक है, श्रीलंका मालदीव अभी हमने देखा। तो फिर तीसरी न्यूज़ है आपके सामने, stay safe online campaign and G twenty digital innovation alliance. तो हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं श्री अश्विनी वैष्णव, ठीक है, तो उन्होंने ही ये G twenty D I A, इसकी फुल फॉर्म देखिए, G twenty D I A का मतलब क्या है, G twenty digital innovation alliance. इसको 28 दिसंबर 2022 को इस कैंपेन को शुरू किया है, स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन, और ये G twenty digital innovation alliance को इसको शुरू किया है, ठीक है। और ये जो है पार्ट है क्योंकि इंडिया आपको पता होगा जी ट्वेंटी की 2023 में, यानी कि इसी साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है इंडिया, ठीक है, तो उसी के पार्ट के रूप में इसको स्टार्ट किया गया था। बस आपको इतना याद रखना है। तो स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए कि प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया है, तो नहीं, ये किसने लॉन्च किया है, यूनियन मिनिस्टर श्री अश्विनी वैष्णव ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है, 28 दिसंबर 2022 को। बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है।
नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स। तो ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स क्या है? इंडिया, इंडिया ने इसको लॉन्च किया है ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स को। India has launched a group of friend to promote accountability for crime against peace keepers on 15 दिसंबर 2022। देखिए इंडिया ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड, अ, जो है इसको लॉन्च किया है। कब लॉन्च किया था? 15 दिसंबर 2022 को लॉन्च किया है। किस लिए लॉन्च किया है? क्योंकि जो पीस कीपर्स होते हैं, पीस कीपर्स कौन होते हैं? देखिए यूनाइटेड नेशन में आपको पता होगा कि यूनाइटेड नेशन की तरफ से शांति सेना भेजी जाती है अगर कहीं युद्ध होता है, ठीक है, उसको रोकने के लिए। तो यही है शांति सेना यानी कि पीस कीपर्स, ठीक है। तो पीस कीपर्स के अगेंस्ट में जो क्राइम्स हो रहे थे, ठीक है, इसकी जिम्मेदारी को बढ़ाने के लिए, ठीक है, कि ऐसा नहीं होना चाहिए, तो पीस कीपर्स के अगेंस्ट जो क्राइम हो रहे थे इसी के लिए जो है इंडिया ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स को लॉन्च किया है। ग्रुप ऑफ फ्रेंड में आपकी कौन सब कंट्री आती हैं तो आप देख सकते हैं इंडिया है, बांग्लादेश है, इजिप्ट है, फ्रांस है, मोरक्को है, नेपाल है। ये को चेयर्स इसके सह अध्यक्ष हैं ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के, ठीक है। तो इंडिया जो है कब इसको लॉन्च किया गया है? 15 दिसंबर 2022। तब इंडिया जो है India's current presidency of the UN Security Council, तो इंडिया जो है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी भी संभाले हुआ था, ठीक है। तो तब इस ग्रुप ऑफ फ्रेंड को लॉन्च किया गया है। बस आपको इतना याद रखना है कि ग्रुप ऑफ फ्रेंड किस लिए बनाया है, पीस कीपर्स के अगेंस्ट में जो क्राइम्स हो रहे थे, ठीक है, इसकी अकाउंटेबिलिटी के लिए बनाया गया है। कब? 15 दिसंबर 2022 को। और ये इसके जो सह अध्यक्ष हैं आप इनको याद रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज है आपकी, देखिए जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव। तो जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव क्या है? तो ये केन्या और साउथ अफ्रीका के द्वारा इस इनिशिएटिव को जो है शुरू किया गया है, केन्या और साउथ अफ्रीका, ठीक है। किस लिए? To end plastic pollution. Plastic pollution को रोकने के लिए केन्या और साउथ अफ्रीका ने जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है। हमारे एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, शायद नहीं ही पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप याद रखना, थोड़ा माइंड में रहेगा तो सही रहेगा, ठीक है। तो ये होगी आपका नेक्स्ट न्यूज है फिर आपके सामने the Australia India Centre for Energy, ठीक है। तो देखिए इंडिया आईआईटी मद्रास जो है, IIT Madras partnered with Australian University to launch Australia India Centre for Energy to work on United Nation Sustainable Development Goal. तो जो आईआईटी मद्रास है इसने ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी के साथ में पार्टनरशिप करके क्या लॉन्च किया है? Australia India Centre for Energy, ठीक है। क्योंकि यूनाइटेड नेशन ने जो एसडीजी गोल्स है हमारे उसको अचीव करने के लिए इसको लॉन्च किया है। तो आईआईटी मद्रास ने किसके साथ ये एग्रीमेंट किया है? ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ के साथ में ये एग्रीमेंट किया है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना होगा। एसडीजी गोल कौन सा है? Sustainable development goal, goal number हमारा 7 जो है, ठीक है, जो एनर्जी से रिलेटेड है, हमें यहाँ पर इसको अचीव करना है, ठीक है। तो बस इतना आप याद रखेंगे। इसके बाद है फ्रेंड्स आपका ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021-22, ठीक है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021-22 को देखते हैं।
तो इसमें बेसिकली क्या होता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में, इसमें कंट्री का ओवरऑल अचीवमेंट को देखा जाता है, ओवरऑल डेवलपमेंट को देखा जाता है, ठीक है। और जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है इसको डेवलप्ड किया गया था किसके द्वारा, महबूबुल हक के द्वारा इसको डेवलप किया गया था। ये एक इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है। तो देखिए जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है इसको पब्लिश कौन करता है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा ना, मतलब ये तो हमेशा आता ही है, ठीक है। लास्ट ईयर में काफ़ी बार आया आ चुका है ये क्वेश्चन कि एच डी आर यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को कौन जारी करता है। तो इसको कौन लॉन्च करता है, यू एन डी पी इसको लॉन्च करता है। यू एन डी पी की full form United Nation Development Programme, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। एक चीज़ और याद रखनी है आपको कि इंडिया की रैंक कितनी आई है। तो इंडिया की रैंक इस बार जो है 132, 132 रैंक आई है इंडिया की, ठीक है, एक सौ इक्यानवे कंट्री के बीच में। तो आपको ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के रिपोर्ट के बारे में क्या याद रखना है, सबसे पहले आप इसको याद रखेंगे ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है, महबूबुल हक के द्वारा डेवलप किया गया है। इसको कौन जारी करता है, तो यूएनडीपी जारी करता है। इंडिया की रैंक कितनी आई है इस बार ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में, तो कितनी आई है 132, 132 इंडिया की रैंक आई है, ठीक है, आप देख सकते हैं। एक चीज़ और देख लीजिए, इसमें टॉप फाइव कंट्री कौन है, ठीक है, इसमें टॉप फाइव कंट्री कौन है, तो टॉप फाइव कंट्री नंबर वन पर आपका स्विट्जरलैंड आया है, दूसरे नंबर पर नॉर्वे है और तीसरे नंबर पर आइसलैंड है। बस आपको ये याद रखना है, टॉप पर कौन है, स्विट्जरलैंड और नॉर्वे, ठीक है, आप देख सकते हैं। इसके बाद देखिए मैथोडोलॉजी, जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है इसको किस बेसिस पर जो है निकाला जाता है, तो ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन इंडिकेटर होते हैं इसको निकालने के, इसको मापने के, एक तरीके से इसको तैयार करने के, किस बेसिस पर ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को तैयार किया जाता है, ठीक है। तो तीन बेसिस हैं, पहला है लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, दूसरा है एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, तीसरा है ग्रोस नेशनल इनकम, ठीक है। तो ये तीन बेसिस पर इसको जारी किया जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है, यही इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि इसको कौन जारी करता है, इंडिया की रैंक क्या आई है, किसके द्वारा ये विकसित किया गया है, ठीक है। तो जैसे कि हमने देख ही लिया इंडिया की पोजीशन क्या है, 132 है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट है आपकी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट है आपकी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022, ठीक है। तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट को सबसे पहले तो कौन जारी करता है, ठीक है, इसको कौन निकालता है, आपके लिए ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दो फ्रेंड देखिए, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट को जारी करता है आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। तो W E F World Economic Forum क्या जारी करता है आपका, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जारी करता है। यहाँ से क्वेश्चन आपसे काफ़ी बार पूछा जाता है कि इसको कौन जारी करता है, ठीक है। वर्ल्ड बाद में देखेंगे, चलो देखिए ग्लोबल जेंडर रिपोर्ट को आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। और सबसे पहले जो आपकी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है, ये इंडेक्स है, इसको सबसे पहले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने 2006 में इसको जारी किया था, ठीक है। और इसमें टॉप फाइव कंट्री कौन है, तो टॉप फाइव कंट्री देख सकते हैं। नंबर वन पर इसमें आइसलैंड आया है, दूसरे नंबर पर फिनलैंड है, तीसरे नंबर पर नॉर्वे है, ठीक है। और बॉटम थ्री कंट्री की बात करें जो सबसे नीचे है तो वो है आपका कोंगो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, पाकिस्तान सबसे नीचे है, अफगानिस्तान सबसे ही नीचे है, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद इंडिया की रैंक कितनी आई है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में, तो फ्रेंड्स इंडिया की रैंक आई है आपकी वन थर्टी फाइव, ठीक है। तो इंडिया की रैंक कितनी है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में? 135, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। और 2021 में कितनी थी इंडिया की रैंक? 140। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की रैंक कितनी आई है? 145, अफगानिस्तान की कितनी है? 146। एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दे सकते हैं कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में केवल दो ही कंट्री इंडिया से नीचे हैं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ठीक है। जबकि इंडिया की जो नेबरिंग कंट्री है ना, छोटे छोटे जो देश हैं, नेपाल, श्रीलंका, भूटान, ये भी इंडिया से ऊपर है, इनका भी प्रदर्शन इंडिया से बेटर रहा है, ठीक है। तो साउथ एशिया में आप ये चीज़ देख सकते हैं। तो हमने देखा ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट कौन जारी करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। थोड़ा सा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में आप देख सकते हैं, इसको 1971 में एस्टेब्लिश किया गया था, स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का? तो स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है, ठीक है। इतनी बातों को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी ग्लोबल पीस इंडेक्स, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022। तो सबसे पहले तो यही कि इसको लॉन्च कौन करता है, पब्लिश किसके द्वारा किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसको जारी किया जाता है आईईपी। आईईपी की फुल फॉर्म होती है Institute for Economics and Peace. तो ग्लोबल पीस इंडेक्स को जारी किया जाता है Institute for Economics and Peace के द्वारा, और ये इसका सोलहवां एडिशन था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, देखिए ग्लोबल पीस इंडेक्स के मैथोडोलॉजी, इसको बनाया कैसे जाता है, तैयार कैसे किया जाता है, तो यहाँ पर भी तीन तरीकों से इसको बनाया जाता है, थ्री मतलब तीन आधार पर बनाया जाता है। पहला, ongoing domestic and international conflict की जो कंट्री है उसकी कंट्री के अंदर और इंटरनेशनल लेवल पर संघर्ष कितना हो रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ हम पीस की बात कर रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है, पीस की बात कर रहे हैं, सोसाइटल सेफ्टी कितनी है, सिक्योरिटी कितनी है, मिलिटराइजेशन कितना है, तो इन तीन आधार पर इसको तैयार किया जाता है आपके ग्लोबल पीस इंडेक्स को, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें पता चलेगा कि पूरे वर्ल्ड में कहाँ सबसे ज़्यादा अशांति फैली हुई है, ये सब आप जानते ही होंगे, और कहाँ सबसे ज़्यादा शांति है, ठीक है। तो देखिए जैसे कि इस रिपोर्ट में बताया गया है कि Middle East and North Africa region remain the world least peaceful. तो मिडिल ईस्ट, ठीक है, और जो नॉर्थ अफ्रीका का रीजन है ये दुनिया का कम, सबसे कम शांति वाला रीजन है, यहाँ बिल्कुल भी शांति नहीं है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा शांति कहाँ है दुनिया में? तो Europe, Europe remains the most peaceful region. तो सबसे पीसफुल रीजन किसको बताया गया है? यूरोप को बताया गया है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा पीसफुल कंट्री कौन सी है अगर हम कंट्री की बात करें तो आइसलैंड, आइसलैंड में सबसे ज़्यादा शांति है, ये एक पीसफुल कंट्री है सबसे। और देखिए अफगानिस्तान में आपको पता है कम ही, कहाँ शांति नहीं है अफगानिस्तान के अंदर भी, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देखी। इसके बाद आप देख सकते हैं, तो अगर आपको देखना हो कि सबसे ज़्यादा अशांति किन कंट्री में है, लार्जेस्ट अशांति कहाँ है सबसे ज़्यादा, तो फाइव कंट्री आप देख सकते हैं। आपको पता है यूक्रेन में वॉर चल रहा है तो यूक्रेन है, गुयाना, ठीक है, बुर्किना फासो, रसिया, हैती, तो ये पांच कंट्री ऐसी हैं जहाँ सबसे ज़्यादा अशांति इस वक्त मौजूद है, ठीक है। तो ये आपने देखा।
तो हम क्या देख रहे थे, हमने देखा अभी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022 कौन पब्लिश करता है, Institute for Economics and Peace, ठीक है। और सबसे ज़्यादा अशांति कहाँ पर है, तो मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के रीजन में। शांति कहाँ है, यूरोप के रीजन में। सबसे ज़्यादा शांति किस कंट्री में है, तो आइसलैंड में, ठीक है। बाकी चीज़ आप जानते ही हैं। देखिए नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी सिप्री ईयर बुक 2022। सिप्री ईयर बुक 2022 को रिलीज कौन करता है, देख सकते हैं आप, इसको सिप्री ही रिलीज करता है। सिप्री की फुल फॉर्म क्या होती है, इस सिप्री की फुल फॉर्म होती है Stockholm International Peace Research Institute, ठीक है। तो सिप्री ईयर बुक 2022 को कौन लॉन्च करता है, सिप्री लॉन्च करता है। देखिए फ्रेंड्स, तो सिप्री ईयर बुक में ये चीज़ बताई गई है कि top five major arms exporter कौन है और इम्पोर्टर को इम्पोर्टर कौन है। इसका मतलब है आर्म्स एक्सपोर्ट करने का मतलब है कि कहाँ हथियार का सबसे ज़्यादा निर्यात, कौन सा देश ऐसा है जो हथियार का सबसे ज़्यादा निर्यात करता है और कौन सा देश ऐसा है जो हथियार का सबसे ज़्यादा आयात करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं टॉप फाइव कंट्री कौन है जो हथियार का क्या करती है, एक्सपोर्ट यानी कि निर्यात करती हैं हथियार का, ठीक है। तो टॉप फाइव कंट्री है आपकी यूएसए है, ठीक है, रसिया है, फ्रांस है, चाइना है और जर्मनी है। ये टॉप फाइव कंट्री ऐसी हैं देखिए जो आर्म्स का यानी कि हथियारों का निर्यात करती हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है। और कौन सी पांच कंट्री ऐसी हैं जो हथियारों का सबसे ज़्यादा आयात करती हैं यानी कि इंपोर्ट करती हैं, तो आपका इंडिया हो गया, ठीक है, सऊदी अरबिया है, इजिप्ट है, ऑस्ट्रेलिया है, चाइना है। ये पांच कंट्री ऐसी हैं जो सबसे ज़्यादा हथियारों का आयात करती हैं। तो ये चीज़ बस आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। देखिए फिर नेक्स्ट है आपकी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022। तो जो नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 है इसको रिलीज किसके द्वारा किया जाता है, पुर्तुलांस इंस्टीट्यूट। ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे अकॉर्डिंग तो, ठीक है, ऐसा आज तक देखा तो नहीं गया है क्वेश्चन, लेकिन फिर भी आपके माइंड में हो सकता है रह जाए या फिर पूछ लिया जाए, तो बस देखते चलते हैं, ठीक है। तो देखिए रिलीज किसके द्वारा, पुर्तुलान इंस्टीट्यूट है। इंडिया की रैंक कितनी आई है इसमें, 61 आई है, ठीक है। और इसको जो है शुरू में 2002 में लॉन्च किया गया था, वर्ल्ड इकोनॉमिक इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलकर इसको लॉन्च किया था, ठीक है, नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स को, ये आप देख सकते हैं। इसमें चार डायमेंशन के अकॉर्डिंग इसको जारी किया जाता है, टेक्नोलॉजी, पीपल, गवर्नेंस, इम्पैक्ट, ठीक है। चलिए दूसरी न्यूज़ देखते हैं क्योंकि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। देखिए दूसरी न्यूज़ है आपकी friends, gold refining and recycling report World Gold Council. तो ये जो gold refining and recycling report है इसको किसने जारी किया है, तो आप देख सकते हैं वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल ने इसको जारी किया है। इंडिया जो है फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री है इन ग्लोबल गोल्ड रिसाइकलिंग के मामले में, ठीक है। ये भी उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो नेक्स्ट न्यूज़ हम देखते हैं। देखिए travel and tourism development index 2021, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, आपसे पूछा जा सकता है कि travel and tourism development index को कौन जारी करता है, इसको पब्लिश करता है आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको रिलीज करता है।
इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी rebuilding for a sustainable and resilient future, ठीक है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में आप यहाँ देख सकते हैं। इसको कब स्थापना की गई थी? जनवरी 1971 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। ये तो हमने पहले भी देखा था, ठीक है। देखिए नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2022। इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसको लॉन्च किया गया है आपका ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To look up the countries wind energy, wind energy को बढ़ावा देना ही इसका मकसद है, ठीक है। और इसमें टॉप कंट्री कौन है? तो टॉप कंट्री इस पर चाइना है, ठीक है। फिर आपका यूएसए है, तो ये चीज़ आप यहाँ याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022। तो डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 को कौन, किसने रिलीज़ किया है? इसको किया है वेराइटीज़ ऑफ डेमोक्रेसी ने रिलीज़, ठीक है। Institute at Sweden University of Gothenburg, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स आपका, आपका ये है फिर करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021। यहाँ से पूछा जा सकता है कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को कौन जारी करता है, तो इसको रिलीज करती है आपकी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ठीक है। तो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को कौन जारी करता है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसको जारी करता है। इंडिया की कितनी पोजीशन आई है इसकी में? तो इंडिया की एट्टी फिफ्थ पोजीशन आई है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये याद रखना है। और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में टॉप परफॉर्मर कौन है? तो टॉप परफॉर्मर जैसे कि आप देख सकते हैं डेनमार्क, फिनलैंड, न्यूजीलैंड, ठीक है, ये हैं। और बॉटम परफॉर्मेंस सबसे नीचे कौन आए हैं? तो साउथ सूडान, सीरिया, सोमालिया है। इंडिया की रैंक हमने देखी ली 85 आई है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट है आपकी W J P या रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2022। तो role, rule of law index 2022 ये किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? तो डब्ल्यू जे पी का मतलब है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। देखिए इंडिया की कितनी रैंक आई है इसमें? तो 77 आई है 140 कंट्री के बीच से, बस आपको इतना याद रखना है। टॉप थ्री कंट्री कौन है इसमें? तो डेनमार्क, नॉर्वे और फिनलैंड। और फ्रेंड्स ऐसी बिगेस्ट कंट्री कौन है जहां पर रूल ऑफ लॉ का यानी कि कानून के शासन का सबसे ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है, हरास हुआ है? तो आपको पता है ऐसी कंट्रीज़ के नाम सूडान है, म्यांमार है, हैती, अफगानिस्तान, ठीक है, निकारागुआ। तो ये कुछ ऐसी कंट्री है जहाँ ज़्यादा रूल ऑफ लॉ का बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ थी आपकी। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी first ASEAN India startup festival 2022, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट कि जो फर्स्ट आसियान, आसियान कंट्री के बारे में आपने सुना होगा, आसियान में कितनी कंट्री हैं? 10 आपकी, ठीक है। तो ये तो first ASEAN India startup festival जो है अभी आयोजित किया गया था। तो ये कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये इंडोनेशिया के बोगोर में जो है इसको आयोजित किया गया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है इस चीज़ को। और देखिए इसको किसने होस्ट किया था? तो आप देख सकते हैं ASEAN committee on science technology and innovation in partnership किसके साथ में? Indian department of science and technology के साथ में मिलकर इसको जो है अभी लॉन्च किया था, ठीक है। इसको होस्ट किया गया था, बनाया गया था। देखिए तो जो इसका की हाईलाइट क्या है, तो आसियान इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल ये एक फ्लैगशिप इनिशिएटिव है। किस चीज़ के लिए यहाँ पर कोलैबोरेशन किया जा रहा है? साइंस, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन के फील्ड में आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आसियान, आसियान के बारे में थोड़ा देख लीजिए। तो आसियान की फुल फॉर्म होती है association of South East Asian nation, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म है। आसियान की स्थापना कब की गई थी? तो 8 अगस्त 1967, आसियान की स्थापना 8 अगस्त 1967 को की गई थी बैंकॉक थाईलैंड में। ये चीज़ आपको याद रखनी है यहाँ पर, ठीक है। देखिए एक चीज़ और ध्यान रखना आप यहाँ पर कि जो आसियान आसियान है, ये ग्रुप है, ठीक है, इसकी फाउंडिंग फादर्स कौन है, किसने इसकी स्थापना के टाइम पर कौन कौन थे, ठीक है। तो आसियान के फाउंडिंग फादर्स हैं आपके इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड, ये इसके फाउंडिंग फादर्स हैं, ठीक है। तो आसियान में कितनी कंट्री है मैं बता चुकी हूँ, टेन मेंबर हैं, ठीक है, दस कंट्री हैं। नेक्स्ट है आपका ग्लोबल लाइवलिबिलिटी इंडेक्स 2022, इसको कौन रिलीज करता है? तो इसको पब्लिश करता है E I U, Economist Intelligence Unit, ठीक है। तो ग्लोबल लाइवलिबिलिटी इंडेक्स को कौन रिलीज करता है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है। देखिए और जो ऑस्ट्रिया की सिटी है वियना, रैंक्ड फर्स्ट। तो जो ग्लोबल लाइवलिबिलिटी इंडेक्स का मतलब ये है कि सबसे ज़्यादा रहना कहाँ कंफर्टेबल है, ठीक है। लाइवलिबिलिटी का मतलब रहना, सबसे ज़्यादा रहना कहाँ अच्छा है, ठीक है, और कहाँ रहना मतलब वर्स्ट कंडीशन है, एक बेसिक लाइफ जो होती है इंसान की। तो ऑस्ट्रिया की जो सिटी है वियना, इसकी फर्स्ट रैंक आई है, ठीक है। और जबकि दमस्कस की जो, दमस्कस की रैंक जो है लास्ट में आई है सबसे कम, ठीक है। तो ऑस्ट्रिया की सिटी वियना फर्स्ट नंबर पर है, इतना आपको याद रखना होगा। देखिए जो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है इसके बारे में थोड़ा देखिए, इसको 1946 में क्रिएट किया गया था, बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनाइटेड किंगडम के लंदन में है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। नेक्स्ट है आपकी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022, इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? द टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और Japan, Japan is the most represented nation again in this year. तो जापान जो है इसमें सबसे अच्छा जापान को बताया गया है। चाइना इसमें दूसरे नंबर पर है। चाइना की टॉप टू यूनिवर्सिटी इसमें आई हैं, ठीक है। चाइना की टॉप टू यूनिवर्सिटी इसमें आई हैं, क्योंकि आपने देखा हम क्या देख रहे हैं, एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग, एशिया में यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग देख रहे हैं, तो जिसमें जापान टॉप पर है और चाइना दूसरे नंबर पर है। चाइना की टॉप टू यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर जगह बनाई है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, और देखिए देखिए फ्रेंड्स, इंडिया यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर है, India is the third most representative country, ठीक है। तो देखिए जो आईआईटी, आईआईएससी जो है, ये Indian Institute of Science Bangalore, इसने टॉप 50 में अपनी जगह बनाई है, ये कोई नहीं पूछेगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Henley passport index. Henley passport index 2022 ठीक है, इसको कौन पब्लिश करता है? तो इसको पब्लिश करता है हैनले एंड पार्टनर्स। यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन से देश का जो पासपोर्ट है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इंडिया की पोजीशन इसमें एट्टी सेवन्थ आई है, हैनले पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया की पोजीशन एट्टी सेवन्थ आई है, ठीक है। और देख सकते हैं आप, Japan has the most powerful passport in the world which provides visa free entry 190 countries. आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने बताया हैनले पासपोर्ट इंडेक्स में सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन सी कंट्री का इंडेक्स बताया गया है? जापान का बताया गया है इस बार, ठीक है। और सिंगापुर और साउथ कोरिया जो है ये दूसरे नंबर पर आई है, पहले सिंगापुर हुआ करता था ना। देखिए जापान इस बार पहले नंबर पर है, सिंगापुर और साउथ कोरिया दूसरे नंबर पर आए हैं इस बार, ठीक है। फिर स्पेन और जर्मनी का नंबर है, तो इनके पासपोर्ट सबसे ज़्यादा पावरफुल हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट देखते हैं हम इंडिया की पोजीशन, जैसे कि आपने देखी कि इंडिया की रैंक कितनी आई है, 87 आई है, ठीक है। इंडिया के आप पासपोर्ट से वीज़ा फ्री 60 कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री एंट्री कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये है, अफगानिस्तान का पासपोर्ट सबसे कम पावरफुल है, ठीक है। तो जापान हमने देख लिया सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है। सबसे ज़्यादा नंबर वन पर कौन है? जापान। जापान के बाद कौन है? सिंगापुर, साउथ कोरिया और फिर जर्मनी, ठीक है। और जो अगर हम नीचे देखें सबसे सबसे ज़्यादा नीचे कौन है पासपोर्ट के मामले में? अफगानिस्तान, इराक, सीरिया, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है आपकी एशिया पैसिफिक सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021। तो अभी देखते हैं एक मिनट। तो फ्रेंड्स जैसा कि अभी हमने देखा हैनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन सी कंट्री का पासपोर्ट बताया गया है? जापान का बताया गया है, ठीक है। दूसरे नंबर पर सिंगापुर और साउथ कोरिया है, तीसरे नंबर पर आपकी जर्मनी है। तो इंडिया की पोजीशन कितनी आई है इसमें? एट्टी सेवन्थ आई है, ये आपको याद रखना है। आगे की जो करंट अफेयर है वो हम नेक्स्ट क्लास में आपकी डिस्कस करेंगे, वरना आज की क्लास बहुत बड़ी हो जाएगी, ठीक है, फिर आपको ही बर्डन फील होगा। इसीलिए हम तीस तीस बीस बीस मिनट की जो है क्लासेस में आपका पूरा ई दृष्टि का करंट अफेयर यहाँ पर कवर कर रहे हैं बहुत ही अच्छे से। तो आप इस चैनल से जुड़ जाएं। फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आप क्लास देखते हैं और आपको पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल है। कमेंट में ज़रूर हमें बताएं कि आपको क्लास कैसी लग रही है। तो हम जो है इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम International Current Affairs का नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends.